नमस्कार, अब हम लोग डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ SCHIZOPHRENIA के बारे में। SCHIZOPHRENIA के टाइप्स कौन-कौन से हैं उनको हम वन बाय वन आपके साथ डिस्कस करेंगे। इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे पैरानॉइड SCHIZOPHRENIA के बारे में। तो ये पैरानॉइड SCHIZOPHRENIA में क्या होता है? ये पॉजिटिव सिम्टम्स के साथ प्रेजेंट करने वाला डोमिनेटिंग, अ, जो इसमें फीचर्स होते हैं वो पॉजिटिव सिम्टम्स के होते हैं, यानी इसमें पर्सन डेलूजन और हेलुसिनेशन के साथ प्रेजेंट करते हैं। तो ये most common type of SCHIZOPHRENIA है और इसमें प्रेजेंटेशन कैसा होगा? हेलुसिनेशन और डेलूजन का। तो इसमें प्रिडोमिनेंटली पॉजिटिव सिम्टम्स नज़र आते हैं और मैंने आपको बताया था कि जिसमें भी पॉजिटिव सिम्टम्स आते हैं उनकी प्रोग्नोसिस अच्छी होती है। इसमें आप इसके लिए एक और बात याद रखें कि इसका लेट ऑनसेट होता है। ये late onset variety of SCHIZOPHRENIA है जिसमें गुड प्रोग्नोसिस होती है। क्यों? क्योंकि पॉजिटिव सिम्टम्स गुड प्रोग्नोसिस, ये ट्रिक हम लोगों ने पिछले लेक्चर में आपके साथ डिस्कस किया था। अब इसके बाद एक और कैटेगरी आती है कैटाटोनिक SCHIZOPHRENIA की। कैटाटोनिक SCHIZOPHRENIA में मोटर सिम्टम्स ज्यादा प्रीडोमिनेंट होते हैं, तो मोटर सिम्टम्स प्रीडोमिनेंटली यहां पर होंगे। कैटाटोनिक सिम्टम्स या मोटर सिम्टम्स प्रीडोमिनेंट होंगे, जिसमें आप echolalia, mutism, rigidity, waxy flexibility, posturing, echopraxia, ये जितनी भी बातें हम लोगों ने पढ़े थे ऐसे फीचर्स आ सकते हैं। तो इसमें से कोई सा भी फीचर, अ, मीन्स देखने को मिल सकता है। तो, अ, देखा गया है कि कैटाटोनिक SCHIZOPHRENIA के लिए चूंकि मोटर सिम्टम्स होते हैं तो ये गुड नहीं बल्कि ये बेस्ट प्रोग्नोसिस के साथ इनके आउटकम देखे गए हैं। जहां मैंने आपको कहा गुड प्रोग्नोसिस पैरानॉइड SCHIZOPHRENIA का, कैटाटोनिक SCHIZOPHRENIA में बेस्ट प्रोग्नोसिस देखने को मिलता है। तो यहां पर ड्रग के रूप में आईवी लोराज़ेपाम और इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी दी जाती है। तो यहाँ पर लोराज़ेपाम और इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी काफ़ी मददगार साबित होती है। इसका सबसे बेहतर प्रोग्नोसिस है। इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी दो तरीके की होती है, एक डायरेक्ट इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रिक शॉक दिए जाते हैं और दूसरा होता है मॉडिफाइड इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी। तो इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी दो तरीके से होता है, एक डायरेक्ट या डायरेक्ट जो भी आप बोलते हो, डायरेक्ट इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी और दूसरा modified electroconvulsive therapy. Modified electroconvulsive therapy में सबसे पहले एनेस्थेटिक एजेंट देते हैं और उसके बाद इलेक्ट्रिक स्केलेटल मसल रिलैक्सेंट देने के बाद इलेक्ट्रिक शॉक देते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा मॉडिफिकेशन है, मॉडिफाइड वाला ज़्यादा बेहतर होता है। तो खैर हमें बस इतना याद रखना है कि कैटाटोनिक SCHIZOPHRENIA में ट्रीटमेंट का ऑप्शन क्या होता है। तो लोराज़ेपाम और इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी होता है, ये फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट होते हैं। इसके अलावा और भी कैटेगरीज इसमें पढ़ी जाती हैं। इसमें डिसऑर्गेनाइज्ड, जैसा कि मैंने आपको सिम्टम्स बताया था वैसा ही डिसऑर्गेनाइज्ड जो SCHIZOPHRENIA होता है उसमें डिसऑर्गेनाइज्ड सिम्टम्स ज़्यादा प्रोमिनेंट होते हैं। तो उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। एक बार फिर से मैं रिकॉल करा देता हूँ इलेक्ट्रो कन्वल्सिव थेरेपी के बारे में। तो मैंने आपको बताया था ना, ये डायरेक्ट और मॉडिफाइड दो तरीके के होते हैं। मॉडिफाइड में एनेस्थेटिक एजेंट और स्केलेटल मसल रिलैक्सेंट देने के बाद इलेक्ट्रिक कन्वल्सिव थेरेपी दी जाती है। तो ये मॉडिफाइड है, इसके बारे में हम लोग पहले चर्चा कर चुके हैं। तो वो पार्ट कैटाटोनिक में था। डिसऑर्गेनाइज को एक बार फिर से हम लेंगे जिसको मैंने छोड़ दिया था। तो डिसऑर्गेनाइज्ड जो SCHIZOPHRENIA है इसको हैबेफ्रेनिक SCHIZOPHRENIA भी कहा जाता है। तो इसे हैबेफ्रेनिक SCHIZOPHRENIA भी कहा जाता है। इसका अर्ली ऑनसेट होता है और बैड प्रोग्नोसिस होती है। बैड प्रोग्नोसिस क्यों होती है? क्योंकि इसमें डिसऑर्गेनाइज सिम्टम्स के साथ साथ नेगेटिव सिम्टम्स भी देखे जाते हैं। तो इसका तुरंत अर्ली ऑनसेट होता है और इसमें बैड प्रोग्नोसिस देखने को मिलता है। एक और कैटेगरी की बात करते हैं, सिंपल SCHIZOPHRENIA की। सिंपल SCHIZOPHRENIA की में क्या होता है? इसमें सिंपल SCHIZOPHRENIA में निगेटिव सिम्टम्स सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो चूंकि निगेटिव सिम्टम्स इसमें ज़्यादा प्रोमिनेंट होते हैं तो आप समझ सकते हैं जो सिंपल SCHIZOPHRENIA है इसका बैड प्रोग्नोसिस, बैड नहीं वर्स्ट प्रोग्नोसिस आप कहें तो वर्स्ट प्रोग्नोसिस किस में देखने को मिलता है? सिंपल SCHIZOPHRENIA में। तो वर्स्ट प्रोग्नोसिस अगर ऑप्शन में दिया जाए तो वो सिंपल SCHIZOPHRENIA में देखने को मिलता है। इसके अलावा एक और भी होता है कैटेगरी जिसमें अनडिफरेंशिएटेड SCHIZOPHRENIA होती है, तो जिसमें फीचर्स बहुत डोमिनेटिंग किसी भी तरीके का नहीं होता है, तो उसमें ये कह पाना कि ये किस तरीके का होगा ये ज़्यादा क्लियर नहीं हो पाता, तो इसमें अनडिफरेंशिएटेड होता है। तो ये किसी सब टाइप में इसको बांटना मुश्किल होता है क्योंकि सिंगल प्रीडोमिनेंट सिम्टम्स इसमें नहीं देखने को मिलते हैं। इसकी भी रिलेटिवली पुअर प्रोग्नोसिस होती है। अब यहाँ पर बेस्ट प्रोग्नोसिस किसके साथ है, वर्स्ट प्रोग्नोसिस किसके साथ है, वो चीज़ मैंने आपको बता दिया है। ट्रीटमेंट की बात करें।